हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉप शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ लाजीन असलाम अलेकुम आज सुप्रीम कोर्ट अफ पाकिस्टान की लौहर रिजिस्ट्री के सामने टेलिविशन, मौंतास टेलिविशन, अंकर परसन, डॉक्टर शाहिद मसूद भी पेश हुए मीडिया के और भी बहुत सी एहम शख्सियात जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश हुई जैनब के वालिद साहब, वालिद साहब के वकील जो है आफ़ता बाजवा वो भी सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश हुए बहुत से वहाँ पे एहम फैसले हुए जिनलों को मीड थी कि डॉक्र शाहिद मसूद का गालब हम कोतिया पांचा आज ही हो जाएगा उन्हें इस हद तक मायूसी हुई ताहम सुप्रीम कोर्ट अपाकिस्तान ने एक जॉइंट इन्वेस्टिकेशन टीम क्रिएट कर दी है और डॉक्र शाहिद मसूद को ये हुकम दिया है कि वह जॉइंट इन्वेस्टिकेशन टीम के सामने अपने इल्जामात और अपनी एविडेंस जो है वो लेकर जाएं ये बात तो बड़ी वाज़े होती चली जा रही है ये एक इशू है लेकिन जो इशू खड़ा हो रहा है मीडिया के लिए टेलिवेशन अंकर्स के लिए टेलिवेशन चैनल्स के लिए और फिर ये अख़बारात के लिए भी वो इशू डॉक्टर शाहिद मसूद के फेट से बहुत ज़्यादा एहम है विकोस् पाकिस्तानी तेलिविजन चैनल्स उनकी खबरें पाकिस्तान के अख़बारात पाकिस्तान की ऑनलाइन पपिलिकेशन और पाकिस्तान के जो टेलिविजन प्रोग्राम्ज हें वो अक्सर चीजों को इस तरह से डिस्क्राइब कर देते हैं जैसा कि उन्होंने हत्मी तोर पर उनके बारे में कम्प्लीट जाचकारी की है या उन्हें उसके बारे में पता है वो वो गाग और्डर है जहां सुप्रीम कोर्ट ने जैनेब के वालिद हर जी अमीन को ये कहा है कि वो मीडिया से प्रेस से बात ना करें उनके वकील को भी कहा है that आप करें यहाँ पे जो रिस्क है और वो खुद याई एक फीडबेक है यह सुप्रीम कोड़ अफ पाकिसान के लिए भी इस पे एक रिस्क है बेको सुप्रीम कोड़ अफ पाकिसान पूरे इहतमाद का मुझाहरा कर रही है अपना हुदा वज जो है उनोंने पंजाब की पूलीस और वहां की इंतजामियां और Whereas के पलड़े में टाल दिया है जो कॉमेंट्स हमाрьे सामने आएं उससे कमज़कं यही लग रहा है इस में रिस्क किया है कि पंजाब की पूलीस की जो क्रेडिबिलिटिए है वो कोई एक वाक्य से, कोई दो वाक्यों से, कोई तीन वाक्यों से, कोई एक दरजन वाक्याद से खराब भी हुई उसके पीछे तो सेंक्डो वाक्याद की हिस्टरी है और अवाम में, मीडिया में, सिवल सोसाइटी में, पाकिस्तान के किसी तबकाय फिकर के अंदर पुलीस के एदारे की किसी किसी किसिंगी कोई करेडिपिलिटी यह कोईी टरस्ट नहीं है अब क्या सुप्रीम पॉर्ट अभ पाकिस्तान इस राके के बाद से पुलीस की करेडिपिलिटी को जो है उसको रेस्टूर कर पाएंगे ये एक बहुत बड़ा लमाए फिक्रिया है बाराल ये सवाल मैं आपके जहनों में छोड़के जा रहा हूँ मेरे साथ एक बड़ा एहम पैनल है मुझे जॉइन कर रहे हैं जो प्रोसीडिंग हुई जिस किसम के इहकामात दिये गए जिस तरह की डिबेट हुई अब आपको क्या समझ आ रहा है थोड़ा सा उंचा बोलिएगा आपको क्या समझ आ रहा है कि क्या बॉर्डर्स मतेयन हुए हैं टेलिविजन आंकर परसंस के लिए टेलिविजन चैनल्स के लिए ऑनलाइन पब्लिकेशन के लिए और अख़बारात के लिए देखें मिया तो पहले ही इस हवाले से जो पोर्ड ओफ एथिक्स हैं बने हुएं बड़ टेलिविजन के लिए भी प्रिंट मीडिया के लिए भी और उसी को फॉलो करने की तमाम लोग कोशिश भी करते हैं आज जो कुछ भी हुआ मुझे तो इस पर बहुत हिरान गी हुई कि डॉक्र शायद मसूद शायद उनका कसूर ये है कि उन्होंने एक अगर उसकी वीडियो सीडीज वगरा बन रही थी क्या उसका कोई कमर्शल परपस भी था क्या उससे कोई एकॉनमी इसके साथ लिंड है नहीं है वाइलेंट चाइल्ड पॉर्नोग्राफिका जो इन्होंने इशू रेस किया इसके बाद जब आठ और आप वाकियात कसूरी क देखते हैं तो फिर ये सवाल आता है कि जना ये एक मुल्जिम अगर इन तमाम वाकियात में था तो फिर वो पुलिस मुकाबला कैसे हुआ जिसमें मुदसर नामी शथ को मार दिया गया ना सिर्फ ये फिर आप देखते हैं कि जी नौर्वे आपको इन्फॉर्म करता है कि सरगोदा से कहीं ये चाइल्ड पॉर्नोग्राफी का काम हो रहा है आप उस पे एक्शन लेते हैं हमारे किसी अदारे को इल्म ये बात नी नौर्वे को ये बताना पड़ा फिर हमें पता लगता है जी चाइल्ड एक्स्वाइटेशन सेंटर कैनेडा ओटावा से इंटर सूर ने उस एकॉनमी का जिकर किया डार्ग वेब का हमने वो जिकर तो नहीं सुना लेकिन सैंटिस अकाउंट्स के पीछे सारे पढ़गे ठीक है एक सहाफी है उसने एक इन्फॉमिशन दी अब उसे बैक अप कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं वो एक अलग सवाल है लेकिन जिस इस केस में अगर कॉलेक्टिव अपनी इंपुट दें तो इस मामले को हल कर सकते हैं इतना जिनलिस्टिक एक्सपीरियंस सब के पास है जाके यहीं मालूम करने का जिनाब यह जो पांच दिन थे जैनब बिचारी उसकी टाइम आफ डेथ क्या है फृरिंजिक रिपोर्ट क् बॉडी रिकावर कब हुई कहीं इसमें कोई कवर अप करने की तो कोशिच नहीं की जा रही जो पलिस इंकाउंटर पहले वहाँ पे दो कमस कमैसे वाकिया आते हैं जहां पलिस इंकाउंटर हो चुके और एक केस तो इस से जैनब से इन्नोंने लिंक कर दिया कि जी इमरान अ लेकिन मुदसर इसी केस में मारा जा चुका है गालिबन फात्मा बच्ची का नाम था उस केस में तो आपको एक नजर भी आता है प्रोपेंसिटी भी है आपकी हकूमतों की आपके इदारों की चीज़ों को कवर अप करने की अगर ये चीज़ें ना होती तो कैनेड़ा हमें ना बता रहा होता नौर्वे हमें ना बता रहा होता कि चनाप आपके मुल्क से ये वाला चाइल्ड पॉर्नोग्राफी का काम हो रहे है और हम उस पे हरकत में आके अरेस्ट करते हैं अब इसमें हो ये रहा है कि डॉक्टर शायद मसुद क्योंकि शायद हम लोग एक इमिजिस देखते हैं मनाजिर देखते हैं तो आप एक दम पूरे पाकिस्तान में होता है कि चनाप हमारे बच्चे वलनरेबल हैं तो हम शायद उस स्टेट ऑफ डिनायल भी बिगिए नहीं नहीं ये इस तरह नहीं हो सकता इसे नहीं हो सकता इन सेट के हम सारे ठीक मेरे मेरे साथ रहिए हबीब अक्रम साब इससे तो मैं बार बार इस चीज़ को कह रहा हूँ कि शाहिद मसूद ने ब्लैक और वाइट तरीके से डेफिनिटिव तरीके से सैंतीस एकाउंट्स की जो बात की वो इनॉल प्रॉमिलिटी गलत है उसको थाबित नहीं कर सकत हैं जो दुनिया से हमें नॉर्वे और कैनेडा की पुलीसिंग अथॉरिटीज दे रही हैं कहीं ऐसा तो नहीं है कि शाहिद मसूद के पीछे जो लट लेके हम पढ़ रहे हैं उसमें वो जो वाइडर इशू है वो सप्रेस हो रहा है डॉक्र सब मेरा नहीं ख्याल कि वो व चे वाकियात पे वाकियात के बारे में आगही वाकियत और उनको बताने का और उनका बलाग का तरीका हमारी महारतों की बन्यादी महारतों का एक हिस्सा है यहां पर जो बाते हैं दो दो अंदास से हो रही है एक तो यह है कि क्या पॉर्नोग्राफी पाकिस्तान में नहीं हो लेकिन जो सवाल यहां पर हमारे पेशे के हवाले से पैदा हुआ है वो यह है किया हम हकाइक के ताकुब में रहते हैं या हकाइक कॉनकॉक्ट कर लेते हैं क्या वाकिय जो हम बता रहे हैं वो सूरत वाकिया है या हमारे खाब ख्याल या गलत सही रिसोर्सिस की पैदावार है यहां पर जो पर्टिकलर मामला है वो यह है कि हम में से एक शख्स जो दावेदार है वो कहता है कि मैं तुम तुम लोगों की बरादरी में से हूँ और वो बन्यादी सहाफती अखलाकियात का या बन्यादी सहाफती महारतों का भी उसके पास इल्म नहीं है वो एक ऐसी खबर को जो उसे नजाने किसी ने दी है या उसने खुद कॉनकॉक्ट की है वो बियान कर देता है जिससे पूरी की पूरी जो सूरते वाक्या है वो बदल जाती है वो दरिंदा जिसको हमने पकड़ा है, हमारे रियास्ती दारों ने पकड़ा है, उस दरिंदे की बजाए हम बात पलट के रोशनियों का रुख जो है, वो एक इशू की तरफ कर देते हैं, और मैं आपको अर्ज करूंगा कि वाक्या हकीकत है, इशू एक गैरमरी चीज है, वा इशूज टेंजिबल नहीं हुआ करते, इशूज मौजूद रहते हैं सुसाइटियों में, लेकिन वाक्यात को हम तोड़े मरोडेंगे, तो देखिए फिर हमारी अपनी क्रेडिबिलिटी एट स्टेक आ जाएगी, और मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है, कि ये है, ये इन्वेंटेड है, ये इस तरह से कान्वजेशन और डायलॉग हुआ ही नहीं, लेकिन अट दे सेम टाइम किसी भी अथॉरिटी ने उस जरनलिस्ट को ये अख़वार को ये कंपेल लीगली किया ही नहीं, हलाकि अमरीका में उसकी नजीर मिलती थी, कि भाई आप बत तरह कर दो अगर वो खबर गलत थी, तो फर रिपोर्टर और पबलिशर को भी कبرा अदालत में, किटेरे में पेश होना चाहिए था, अगर उस वक्त महख एक रिपोर्ट में को त才ए होगी बात तो वो भी गलत थी झाल झाल